आप सबको पता है कल क्राइम ब्रांच की एक टीम, दिली पुलीस की एक टीम, मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल जी के आवास पर आई थी और एक नोटिस देना चाह रही थी पांच घंटेों तक उन्होंने सडक पर इंतजार किया और आखिर में ये नोटिस सी एम दफ्तर के किसी स्टाफ को देखे गए ये नोटिस की कॉपी मेरे पास है, ये है नोटिस की वो कॉपी, ना इसमें कोई FIR का जिकर है, ना तो ये समंस है, ना ये कोई preliminary inquiry है, ना इसमें कोई CRPC की धारा का mention है, ना IPC की धारा का mention है केवल और केवल वाइट पेपर पे ये एक खत है, क्राइम ब्रांच की तरफ से ये अरविन केजरिवाल को केवल एक खत है और एक खत को सौपने के लिए, दुख होता है कि एक खत को सौपने के लिए भाजपा ने दिल्ली पुलीस के एक senior अफसर को 5 घंटे तक नोटंकी कर आने के लिए मुख्यमंत्री आवास के घर के बाहर सडक पे नचाया, बहुत दुख होता है, हमारी साहनभूती है इस अफसर से कि उनको ये काम करने पे मजबूर किया, आप खुद सोचिए, ये केवल और केवल एक खत है, हर दिन, अगर आप देखो, तो किसी के भी घर Amazon, Flip काट के delivery boys आते हैं, कुछ देखे जाते हैं, कोई खत आता है, postman आता है, चिटी देखे जाता है, हर मंत्री के घर के बाहर, या हर मुख्यमंत्री के घर पे एक dark office होती है, जो ये खत रिसीव करती है, तो ये क्यूं हुआ, कि क्राइम ब्रांच के एक senior अफसर को भाजपा के क कहने पर, पांच घंटे तक केवल और केवल यही गुजारिश करने के लिए, कि नहीं मैं दूंगा तो मुख्यमंत्री के हाथ में दूंगा ये खत, जिसका कोई legal basis नहीं था, मुझे दुख होता है, क्राइम ब्रांच के इस अफसर पर, कि जब उसने नौकरी जॉइन करी थ महीला सुरक्षा पहुचाने के लिए आया हूँ, बड़े-बड़े क्राइम सौल करने के लिए आया हूँ, नाखी मुख्यमंत्री घर के बाहर भांगरा और नौटंकी करने के लिए पांच घंटे तक बीजेपी के इसारे पे खड़ा रहूंगा, और उसके बाद भी, उसक झाल